ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो वृश्चिक यानी कि Scorpio के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है मंगल महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। मंगल यानी कि मार्स बारह July को राशि परिवर्तन कर रहे हैं और आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे, छठे भाव को छोड़कर सप्तम में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल अत्यंत महत्वपूर्ण है। रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी, ऑटोमोबाइल, भाई बहन, करेज, पराक्रम, लॉजिकल थिंकिंग, आगे बढ़ने की क्षमता, आपके अंदर वाक्य पटुता कितनी है, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट कितनी है, ये सब कहीं ना कहीं मंगल के अधीन आते हैं। और आपके लिए तो मंगल और, और भी विशेष है, क्योंकि आपके लग्नेश हैं, आपके लग्न के स्वामी हैं। और यहाँ पर मंगल की जो युति है वो बृहस्पति के साथ भी हो रही है, जो डेढ़ साल में, दो साल में करीबन एक बार होती है। मंगल आपके लग्नेश भी हैं और आपके छठे घर के स्वामी भी हैं। हर व्यक्ति के लिए दो भावों का स्वामित्व रखते हैं। तीन उनकी दृष्टियां होती हैं, जैसे एक दृष्टि उनके चौथे दसवें घर पर पड़ेगी, एक दृष्टि उनकी आपके लग्न पर पड़ेगी, एक दृष्टि आपके धनस्थान पर पड़ेगी। और यहाँ पर केतु का भी दृष्टि द्वारा इन दोनों ही ग्रहों पर प्रभाव भी है। तो ये मंगल का गोचर कई चीज़ों में बदलाव लाएगा, कई चीज़ों का प्रभाव बदलेगा और क्या-क्या इसमें अच्छा, क्या-क्या बुरा हो सकता है, इन सभी चीज़ों की विवेचना करने का मैं प्रयत्न करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि वृश्चिक है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। मैं व्यक्तिगत तौर, तौर से हमेशा कहता हूँ कि लग्न राशि से ज़्यादा सटीकता बैठती है। अगर आपको नहीं पता आपकी लग्न राशि, यदि आपकी चंद्र राशि वृश्चिक है तो भी आप इस राशिफल को अवश्य देख सकते हैं। शुरू करते हैं, बात करते हैं। सर्वप्रथम मंगल आपके सप्तम भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे। आ, सप्तम भाव मंगल का मिश्रित प्रभाव देने वाला भाव होता है। हाँ, मंगल लग्नेश हैं तो यहाँ पर आकर वो राजयोग अवश्य बनाएंगे। अब जो चौथा भाव है वो चौथे से चौथा भाव है, यानी कि प्रॉपर्टी के लाभ का या प्रॉपर्टी संबंधित कार्यों का एक स्थान बन जाता है। मैं हमेशा ये चीज़ें दर्शाता रहता हूँ, चौथे से चौथा, पंचम से पंचम, छठे से छठा, ये भाव भी कई चीज़ें दर्शाते हैं। भावित भावम ज्योतिष का एक बहुत इंपॉर्टेंट नियम है जो गोचर पर बहुत प्रभाव डालता है या जिसका जिसका गोचर पे बहुत एक रिजल्ट देखने को मिलता है। तो अगर प्रॉपर्टी संबंधित कुछ करना चाह रहे थे, फॉर एग्जांपल प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट कराना चाह रहे थे, प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे, बेचना चाह रहे थे, कोई प्रॉपर्टी खाली पड़ी है उसको रेंट पे देना चाह रहे थे, तो उन सब चीज़ों के लिए आपको चौथे से चौथा मतलब कि आपके प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। अब वो किसी भी प्रकार का प्रॉपर्टी का कार्य हो, बेचना हो, खरीदना हो, कंस्ट्रक्ट कराना हो, सबसे पहले क्योंकि मंगल सर्वप्रथम प्रॉपर्टी के कारक हैं, तो यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ यही है कि चौथे से चौथे भाव में यानी कि प्रॉपर्टी संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी।
मंगल लग्नेश है, यहाँ पर राजयोग बना रहे हैं और ये भाव दसवें से दसवां है। प्रमोशन के बहुत स्ट्रॉन्ग योग आपके बन रहे हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो प्रमोशन के आपके यहाँ पर योग बन जाते हैं। रिकग्निशन का योग है, प्रमोशन का योग है, आगे बढ़ने का योग है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ आपके लिए दिख रही है। सप्तम के मंगल व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस भी भरते हैं, व्यक्ति के अंदर आगे बढ़ने का एक इरादा भी लेकर आते हैं और उसको पॉपुलैरिटी भी देते हैं। आपका नाम बन सकता है, आपकी पहचान बन सकती है। लेकिन एक नेगेटिव चीज़ होती है मंगल के सप्तम में होने से कि व्यक्ति बहुत परेशान सा रहता है, वो बहुत उसके अंदर उत्सुकता, बेचैनी, आ, ये सारी चीज़ें थोड़ी सी बढ़ जाती हैं और फिर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। अब ये सबके ऊपर बुरा प्रभाव नहीं रहेगा, लेकिन जिस व्यक्ति की कुंडली में अपनी लग्नेश यानी कि मंगल बहुत बुरे हैं, लग्न बहुत प्रभावित है, चंद्रमा बहुत प्रभावित है, उनके लिए थोड़ा सा और बेचैनी वाला टाइम हो सकता है। छोटी छोटी बातों पर आप थोड़ा सा अति उत्साहित हो जाना या फिर चिंताएं करना, व्यर्थ की चिंताएं करना, ये थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अन्यथा तो मंगल का यहाँ पे आना कई चीज़ों में आपको अच्छा, जैसे मैंने कहा जॉब आदि हो गया, प्रॉपर्टी आदि हो गया, उसमें लाभ देकर जा सकता है। सप्तम भाव बिजनेस का होता है, तो जो लोग बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे थे बहुत टाइम से, नहीं उनको एक मौका मिल रहा था, उनको यहाँ पर एक अवसर प्राप्त हो सकता है। क्यों? क्योंकि मंगल वेग है। मंगल क्या है? इंटेंसिटी है। कई लोग होते हैं जो मे भी भाग्य का उतना उनको साथ नहीं मिलता, लेकिन अपने पराक्रम से वो सफलता पाते हैं। उनकी कुंडली में अवश्य मंगल का स्थान बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कई मैंने कुंडलियां देखी हैं जहां पर भाग्य स्थान उतना स्ट्रांग नहीं, अधिकतम जिनका भाग्य स्थान स्ट्रांग होता है कुंडली में उनको सफलता मिलती ही है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। आप देखेंगे अपने आसपास कई लोग भाग्य लिखा कर आते हैं। यहाँ पे मैं भौतिक रूप की ही बात कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आपका भौतिक रूप से जीवन संतुष्ट या स्ट्रांग है ना, माने ना माने अधिकतम आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि आपके आसपास अधिकतम प्रॉब्लम धन के ही संबंध में है। धन आपके पास अगर अच्छी मात्रा में होता है तो अधिकतम, सारी नहीं कहूंगा, लेकिन अधिकतम प्रॉब्लम्स आपकी सॉल्व हो जाती है। अब ये कड़वा सच है, कई लोग इसको नहीं मानते, जो जिनको मैं अनप्रैक्टिकल कहता हूँ। अब यहाँ पर मंगल एक ऐसे ग्रह हैं जो भाग्य का व्यक्ति को साथ नहीं भी मिलता ना, वो भी यहाँ पर अपने पराक्रम से आगे बढ़ सकते हैं। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है कि मंगल का सप्तम में होना, यानी कि अपने दम पर जीवन को आगे बढ़ाना। और क्योंकि ये बिजनेस का स्थान है, नए बिजनेस अगर कोई स्टार्ट करना चाहते थे तो इससे अच्छा टाइम आपको नहीं प्राप्त होगा। अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए बहुत विशेष टाइम है। जो लोग ऑलरेडी बिजनेस कर रहे थे उनके लिए यहाँ पर थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, क्योंकि मंगल छठे घर के स्वामी है और सप्तम से बारहवां स्थान बनता है, यानी कि बिजनेस में थोड़े से लॉसेस हो सकते हैं।
अगर आपका मशीनरी बेस्ड कार्य है तो मशीनरी में प्रॉब्लम आ सकती है, मैन पावर की प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन इसका एक अच्छा रिजल्ट ये हो सकता है कि आपको अपने बिजनेस में कुछ बड़े बदलाव लाने का भी मौका मिल सकता है। तो हाँ ठीक है, थोड़ा नुकसान हो सकता है, और जो बिजनेस करता है उनको पता है प्रॉफिट एंड लॉसेस चलते रहते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको अपने बिजनेस में कुछ बड़े बदलाव लाने का भी अवसर प्राप्त हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर मंगल लग्नेश ही है और यहाँ पर सप्तम में राजयोग बना रहे हैं, यानी कि बिजनेस में कुछ बड़े आइडियाज़ और बड़े रिस्क लेने का टाइम भी यहाँ पर बहुत अच्छा ये आपका दिख रहा है। तो ये अच्छे रिजल्ट यहाँ पे प्राप्त हो रहे हैं, इनका लाभ उठा सकते हैं। यहाँ पर बृहस्पति के साथ भी है आ, मंगल, तो बृहस्पति आपके धनस्थान के स्वामी हैं और अपने आप धन के कारक हैं, सप्तम में बैठे हैं, यानी कि बिजनेस में क्या बढ़ेगा, धन बढ़ेगा। भले ही आपका कुछ नुकसान हो जाए, जैसा मैंने कहा, जो ये वही बात समझेगा जो बिजनेस करता है। कई बार मैं देखता हूँ कि आप कह रहे हैं एक साइड पैसा आएगा एक साइड जाएगा, जिसने बिजनेस नहीं किया वो कभी इस बात को नहीं समझेगा। हो कभी कभी बिजनेस में होता है आपको एक दिन प्रॉफिट भी हो रहा है, एक दिन नुकसान भी हो रहा है, तो यहाँ पर पैसा भी आपका बढ़ेगा, लेकिन क्योंकि छठे भाव का स्वामित्व है जो सप्तम से बारहवां है, तो आपका नुकसान भी थोड़ा सा इस कालखंड में हो सकता है। अच्छा, बृहस्पति आपके सप्तम से ग्यारहवें के स्वामी भी, यानी कि बिजनेस को एक्सपेंड करने का आपको मौका मिलेगा, क्योंकि खुद लग्नेश यानी कि मंगल यहाँ पे आ रहे हैं। नए बिजनेस पार्टनर्स, नए फंड्स, नए इन्वेस्टमेंट, नए एसोसिएट्स, ये सब आपको अपने बिजनेस में प्राप्त हो सकते हैं। ये आपके पति या पत्नी की इनकम के लिए भी अच्छा है, क्योंकि धनस्थान के स्वामी है सप्तम में, यानी कि आपके पति या पत्नी की इनकम बढ़ेगी, और सप्तम से ग्यारहवें के स्वामी यहाँ पे बृहस्पति बैठे हैं मंगल के साथ, ये भी इंडिकेट कर रहा है। लेकिन मंगल का सप्तम में आना मंगल दोष बनाता है। अब अगर मंगल दोष बन रहा है तो मैरिड लाइफ पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। और यहाँ पर मंगल पुनः सप्तम से छठे, सप्तम से बारहवें घर के स्वामी हैं और लग्न से छठे घर के स्वामी हैं, जो लीगैलिटी दिखाता है। तो जिनकी मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी उनके लिए यहाँ पर प्रॉब्लम बढ़ेंगी, वो अचानक से चीज़ें डाइवोर्स की तरफ भी जा सकती है। अब यहाँ पर केतु की भी दृष्टि है जो चीज़ों को और बुरा बना रही है। क्या होता है, केतु का प्रभाव आइसोलेशन क्रिएट करता है, सेपरेशन क्रिएट करता है। तो जो शादीशुदा लोग हैं उनके लिए टाइम बहुत कष्टकारी हो सकता है। इवन जिनकी शादी की तैयारियां भी चल रही थी उनको भी यहाँ पे थोड़ा केयरफुल रहना पड़ता है। हाँ, जिनका, जिनको विवाह का कोई योग नहीं बन रहा था, जिनको विवाह, विवाह के लिए कोई रिश्ता नहीं मिल रहा था, उनके लिए चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। लेकिन जो ऑलरेडी विवाहित हैं या फिर जिनका सब कुछ तय हो गया था और चीज़ें विवाह की तरफ जा रही थी, अब उसमें एक वेटिंग पीरियड होता है ना कि चलो एंगेजमेंट हो गई, रोका हो गया, उसके बाद एक बीच में पीरियड होता है। अगर आप उस प्रोसेस में भी है ना तो भी बहुत केयरफुल रहेगा। कई बार ऐसा देखा गया है कि यहाँ पे बनी बनाई शादियाँ टूट जाती हैं, तो थोड़ा सा केयरफुल यहाँ पर रहने की आपको आवश्यकता है। विवाह के योग बन रहे हैं, यानी कि जिनको कोई रिश्ता नहीं मिल रहा था उनके लिए अच्छा है, लेकिन वैवाहिक जीवन के लिए और जिनका विवाह होने वाला है इसको डिफ्रेंशिएट करने का आ, आपको थोड़ा सा ट्राई करना पड़ेगा, तो उनके लिए थोड़ा सा ये बुरा हो सकता है। अब यहाँ पर क्योंकि बृहस्पति संतान के कारक और पंचमेश भी हैं और मंगल उनके साथ बैठे हैं, तो जो गर्भवती स्त्रियां हैं उनको भी थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पंचम और बृहस्पति दोनों पर ही मंगल का प्रभाव है और ये मारक भाव भी है। इसीलिए जो प्रेग्नेंट विमेन है, जो गर्भवती महिलाएं हैं, उनको यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुल होने की आवश्यकता है। अब विडंबना यह है कि ये जो सप्तम भाव है ये मंगल के लिए आ, वैसे तो यहाँ पे राजयोग बनता है, लेकिन सप्तम सप्तम भाव जो है वो मारक स्थान भी है और बृहस्पति आपके मारकेश भी है, क्योंकि दूसरा और सप्तम भाव ये मारक स्थान कहे गए हैं। अब ये नहीं मानना चाहिए कि ये मृत्यु देते हैं, लेकिन मृत्यु तुल्य कष्ट देते हैं। तो जिनको यहाँ पे जिनकी जो दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं चल रही, उनको यहाँ पे मृत्यु तुल्य कष्ट यानी कि चोट। अब मंगल की बात करते हैं तो चोट चपेट आता है, तो यहाँ पर जब सप्तम में मंगल है तो आपको भी चोट लग सकती है और आपके पति पत्नी को भी यहाँ पर, पति या पत्नी को भी यहाँ पर कुछ कष्टकारी इस प्रकार के योग दिख सकते हैं, यानी कि उनको चोट चपेट लग सकती है। तो थोड़ा सा उनका केयर करेंगे तो आपके लिए अच्छा है। हाँ, कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा बिजनेस में, कई प्रकार की चीज़ें आपके लिए अच्छी भी हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए भी अच्छा होगा क्योंकि पंचम भाव स्टूडेंट्स का होता है और मंगल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कारक हैं, तो यहाँ पर आपका जो कॉम्पिटिटिव स्पिरिट है, कॉन्फिडेंस है, अच्छा रहेगा। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता मिल सकती है। छठा भाव कॉम्पिटिशन का है, मंगल वहाँ के स्वामी भी हैं, यानी कि स्टूडेंट जिनका कॉम्पिटिटिव एग्जाम पड़ता है यहाँ पर उनको लाभ होगा। मंगल छठे घर के स्वामी है, जो करियर का एक भाव है, क्योंकि दसवें से नवम भाव है, त्रिकोण स्थान है और सप्तम में बैठे हैं, यानी कि अगर आप इस पूरे प्रोसेस में, इस पूरे टाइम पीरियड में बारह से बारह July से छब्बीस अगस्त अगर आपका प्रमोशन का प्रोसेस स्टार्ट होता है तो यहाँ पे बहुत चांसेस है कि आपको प्रमोशन अपनी कंपनी में मिल सकती है। ध्यान बस ये देना है कि मंगल छठे घर के स्वामी हैं, गुस्से से बचिएगा कार्यक्षेत्र में, क्योंकि कभी-कभी ऐसा देखा गया है यहाँ पे कि मंगल सप्तम में आते हैं तो व्यक्ति के अंदर गुस्सा बहुत बढ़ जाता है और वो कार्यक्षेत्र में गुस्सा दिखाता है और उसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है। केतु की दृष्टि भी यहाँ पर है और ये भी जैसे मैंने कहा मैरिड लाइफ पर बुरा प्रभाव डालते हैं, लेकिन केतु ग्यारहवें घर में है और ये सातवां भाव है। अगर अपने बिजनेस में कुछ नए आइडियाज इंप्लीमेंट करना चाहते थे, अच्छा है। और ग्यारहवां भाव इनकम के एनहेंसमेंट का होता है, तो अगर कुछ नया स्किल सीखना चाहते थे जिससे आपको आपका पैसा बढ़े, उसके लिए भी बहुत अच्छा है। कई लोग होते हैं जो आ, कुछ नया सीखना चाहते हैं, उससे पैसा कमाना चाहते हैं, ये उसके लिए सबसे अच्छा टाइम है, क्योंकि आप कुछ यहाँ पे नई स्किल सीख पाएंगे जो मनी मेकिंग या आपकी पैरेलल एक सोर्स ऑफ इनकम बना सकती है, तो ये भी अच्छा है। और आपको अपनी इच्छाओं को समझने का, इच्छाओं पर काम करने का भी यहाँ पर अवसर प्राप्त होगा।
तो एक प्रकार से अच्छी ही चीज़ें हैं। अब मंगल की दृष्टियों की बात कर लेते हैं ज़रा। मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी आपके दसवें भाव पर। ये उनकी मित्र राशि है, दसवां भाव है, लग्नेश है। पुनः यहाँ पर दिख रहा है कि प्रमोशन के योग है, कार्यक्षेत्र में अथॉरिटी रहेगी, लेकिन छठे घर का स्वामी के का स्वामित्व भी है मंगल के पास। वर्क प्रेशर बहुत रहेगा और वर्क स्ट्रेस बहुत रहेगा, उस पर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। मंगल लग्न को देख रहे हैं और खुद लग्न के स्वामी है, ये अच्छा है। कॉन्फिडेंस रहेगा, प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी रहेगी। प्रॉब्लम भले ही आए यहाँ पर, लेकिन उन प्रॉब्लम को सॉल्व भी बहुत आराम से कर लेंगे, ये भी अच्छी चीज़ है। फ्रस्ट्रेशन यहाँ से भी रहेगी क्योंकि छठे घर के स्वामी भी हैं, यहाँ पर भी मंगल बहुत फ्रस्ट्रेट करते हैं और लग्न को देखेंगे फ्रस्ट्रेशन और बढ़ जाएगी। मंगल की आठवीं दृष्टि धनस्थान पर है। आ, ये करियर में भले ही प्रमोशन होना हो, लेकिन आपकी सैलरी बढ़ाने का यहाँ से योग बढ़ने का योग बन जाता है। बहुत चांसेस है, क्योंकि देखिए प्रमोशन क्या होता है, लिमिटेड होती है। फॉर एग्जांपल एक बड़ा ऑफिस है, सब हर व्यक्ति को प्रमोशन नहीं दे पाते, लेकिन यहाँ पर क्योंकि मंगल धन स्थान को देख रहे हैं, दसवें से दसवें में है, यानी कि कुछ ना कुछ एनहेंसमेंट होगा। और क्योंकि धन स्थान को देख रहे हैं, बृहस्पति के साथ बैठकर देख रहे हैं, यानी कि आपके कार्य क्षेत्र में पैसा बढ़ने की उम्मीद अवश्य यहाँ पर दिख जाती है। हो सकता है कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट या इंसेंटिव वगैरह के द्वारा आपकी पे थोड़ी सी बढ़ जाए। ध्यान क्या देना है कि मंगल कुटुंब भाव को देख रहे हैं और आठवीं दृष्टि से अचानक से कुटुंबों कुटुंबियों में बैर आ सकता है, यानी कि आपके जो घर के सदस्य हैं उनके साथ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, वाणी के कारण लड़ाई झगड़े बढ़ सकते हैं। तो अपनी वाणी पर जितना ध्यान रख सकते हैं उतना आपके लिए यहाँ पर अच्छा रहेगा। अपने खाने पीने पर भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जब मंगल की आठवीं दृष्टि दूसरे भाव पर पड़ती है वो तभी पड़ सकती है जब मंगल सप्तम में होंगे, तो व्यक्ति अपने दिनचर्या के कारण या अपने खाने पीने के कारण बीमार पड़ता है। तो इस पर भी थोड़ा सा आपको ध्यान देना। अब हम सेहत पे आए ही हैं तो आपको पेट के रोग बहुत तंग करेंगे, आंखों दांतों के रोग तंग करेंगे, किडनी गॉल ब्लैडर का रोग कोई ऑलरेडी चल रहा है तो दिक्कत हो सकती है, कोई नया रोग हो सकता है। इन्फ्लेमेशन बॉडी में बहुत रहेगी, सूजन हो सकती है, एसिडिटी बहुत रहेगी बॉडी में, बीपी की प्रॉब्लम बढ़ सकती है, और जिनको हृदय संबंधित रोग है बहुत केयरफुल रहेगा। लिवर का भी अगर आपको कोई इशू है तो थोड़ा सा दिक्कत बढ़ सकती है। उपाय की बात कर लेते हैं। आपको ये उपाय आप कभी भी कर सकते हैं, जब वीडियो देखे उसके अगले दिन कर सकते हैं, उसी दिन कर सकते हैं। आ, मंदिर जा सकते हैं बजरंग बली के तो ज़्यादा अच्छा है, वरना घर में भी कर सकते हैं। एक सरसों का और एक तिल के तेल का दिया अर्पण करना है बजरंग बली को। हर दिए में कुछ गेहूं के दाने होने चाहिए। आ, इसके बाद आपको उनको फलों का और लड्डुओं का भोग लगाना है। उसके बाद ओम महावीराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करके हनुमान बाहुक का दो बार पाठ करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, अवश्य आपको अच्छा फल मिलेगा। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।